पूजा जी उज्जैन से।
हरिवंश।
राधा वल्लभ श्री हरिवंश। गुरुदेव आपके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। गुरुदेव यदि हमसे कोई ऐसा कर्म बना हो जो कभी प्रगट में गुरुदेव के समक्ष ना बोल सके तो उसका प्रायश्चित कैसे करें और ये कैसे समझ आए कि गुरुदेव ने हमें माफ कर दिया है?
किसी भी कर्म का प्रायश्चित आगे से हम वो गलती ना करेंगे, ये नियम ले और हृदय में पश्चाताप करे कि हमारे द्वारा ऐसी गलती हो गई, प्रभु मुझे क्षमा करो, और naamjap करे, नाम कीर्तन करे। तो नाम संकीर्तनम यस्य सर्व पाप प्रणाशनम, जिनका naamjap नाम कीर्तन सर्व शब्द है, सब गलतियों को, अपराधों को, पापों को नष्ट कर देता है। प्रभु का नाम कीर्तन, प्रभु का naamjap, और आज जो हमसे गलती हुई वो आगे नहीं करेंगे, और प्राणपन से ये नियम का निर्वाह करे कि वो गलती ना होने पावे, तो बिना किसी दंड के अपराध क्षमा हो जाएगा, किसी की भी कोई गलती हो। क्योंकि हम सब अज्ञानी बच्चे ही हैं। जैसे पिता बड़े से बड़े नुकसान करने पर बच्चे पर अंदर से प्यार ही रखता है, वो भले थोड़ा झिड़क दे, माँ को भी कह दे होश में रखा करो, देखो नुकसान कर दिया या देखो गलती कर दी। अगर वो शयाना भी हो गया है और गलती हो गई तो कोशिश करेगा मैं प-, जितना पावर है बुद्धि का, धन का, उसको लगाकर हम अपने बालक को सुरक्षित रखें। तो ऐसे अनंत माताओं और अनंत पिताओं जैसा प्यार हमें भगवान करते हैं। स्वयं वो कह रहे हैं कि तुम कोई और आश्रय मत लो अपनी गलतियों को मिटाने के लिए, मेरी शरण में आ जाओ। सर्वधर्मान परित्यज्य माम एकम शरणम व्रज, केवल मेरी शरण में आ जाओ, तो अहम त्वाम सर्व पापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुचा। बस, पर इसमें शर्त है, जो अपराध किया वो दोबारा नहीं होना चाहिए, तभी आपका प्रायश्चित माना जाएगा, नहीं तो वो बकवास है, फिर प्रायश्चित नहीं आपका। प्रायश्चित ये है कि अब कुछ भी हो जाए, अब जो गलती हो गई, प्राण भले चले जाएं, अब वो पाप हम नहीं करेंगे, बस उसका दंड भी नहीं भोगना पड़ेगा आपको, वो खत्म हो जाएगा। कोई भी पाप हो, कोई भी, अब जानबूझ करके के बात सुन ली, अब पाप करेंगे फिर ऐसा कर लेंगे तो डबल दंड मिलेगा, क्योंकि अब आप ये नहीं कह सकते कि मुझे पता नहीं था। तुम्हें पता था, जानबूझ के किया तो फिर जानबूझ के जहर खाओगे तो मर ही जाओगे। अगर बचना है और कोई धोखे से खवा दे, भगवान को पुकारोगे तो बचा सकते हैं, लेकिन जानबूझ के खाओगे फिर नहीं होगा, फिर तो मरना ही पड़ेगा।